कर रहे हैं, ठीक है, वो टॉपिक है Group 2, ठीक है, छोटा सा टॉपिक है, इसमें थ्योरी इतनी ज्यादा नहीं है, मेजोरिटी ऑफ इट इज रट्टा, ठीक है, मेजोरिटी ऑफ इट इज रट्टा। मैं आपको ये बताऊंगा कौन कौन सी चीजें आपने याद रखनी है, फिर कुछ कुछ चीजें मैं आपको लॉजिकली समझाऊंगा करूंगा, लेकिन मोस्टली विद रिगार्ड्स टू कितना इसमें जो है वो समझने की चीजें और कितना रटना है, तो ज्यादातर इसमें रट्टा ही है, ठीक है। लेकिन आसान चैप्टर है, छोटा सा है, मजे का चैप्टर है, ठीक है। And then we'll be looking past papers. कोशिश करते हैं कि आज जो है वो सारी थ्योरी वाइंड अप कर दें, अगर नहीं होती तो कल की क्लास तक पूरी थ्योरी वाइंड अप करके फिर पास्ट papers भी विद इन वन डे करके इसको खत्म करते हैं, ठीक है। अच्छा, जब मैं Group 2 की बात कर रहा हूँ, सो, uh, इनऑर्गेनिक एक दिन में खत्म हो सकती है, यस हो सकती है, ठीक है। तो अगर आप पढ़ने वाले बने तो बहुत आराम से जो है वो इनऑर्गेनिक जो है वो एक दिन में हो सकती है। देखो first time when you are studying तो कोई बात नहीं, आपको ज्यादा टाइम लग भी रहा है ना इन दैट, तो कोई मसले की बात नहीं है if you studying it for the first time. हाँ, लेकिन then successive revisions then they should be really really fast. Successive revisions फिर आपके इतने फास्ट होने चाहिए कि आप एक एक दिन में जो है वो छह छह सात सात आठ आठ चैप्टर जो है वो रिवाइज कर लेते हो जल्दी से, ठीक है जी। एंड बस यही है, ठीक है। तो अभी शुरू में कुछ टाइम लगता है, अभी तो कोई मसले की बात नहीं है, ठीक है, डोंट वरी अबाउट दैट। अच्छा, जब हम Group 2 की बात कर रहे होंगे तो we will only talk about these elements in Group 2। कौन कौन से? मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम, ठीक है। हम बेरिलियम जो मैग्नीशियम के ऊपर है उसकी बात नहीं करते, और बेरियम से नीचे जो फर्दर Group 2 एलिमेंट्स है वैसे तो कोई है नहीं विच भी, जो हमारे कंसर्न के होंगे, लेकिन जो भी है इन चारों के अलावा हम ज्यादातर जो है वो और किसी की डिस्कशन पे नहीं जाएंगे। इस बात का मतलब ये नहीं है कि सर रुहाब ने और बाकी chemistry के टीचर ने अगर सिर्फ मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम पे फोकस किया है तो आपसे एग्जामिनर बेरिलियम का क्वेश्चन नहीं पूछ सकता। वो बेरिलियम का भी क्वेश्चन पूछ सकता है जो मैग्नीशियम के ऊपर होता है वो, लेकिन कैसा होगा, वो होगा इस तरीके से कि भाई आपको जो अपनी इंफॉर्मेशन पता है Group 2 के बारे में, मतलब आपको अगर ये पता है कि मैग्नीशियम ऐसे रिएक्शन दिखाता है और ये प्रोडक्ट्स बनती हैं, तो अगर एग्जामिनर पूछ ले भाई बेरियम, बेरिलियम जो है वो इस चीज कर रहा है तो क्या प्रोडक्ट्स होंगी, तो मिलती जुलती ही कोई प्रोडक्ट्स होंगी, वो आप कर सकते हो। तो it will be more of like guessing game with beryllium और ऐसा कोई क्वेश्चन है तो ऐसा मतलब हम उसको स्पेसिफिकली इन इस चैप्टर में डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन you should be able to make accurate guesses, that is the requirement of the exam, ठीक है। अच्छा, आगे चलते हैं। Let's first of all talk about the reactivity of Group 2 metals. तो भाई जो Group 2 मेटल्स की रिएक्टिविटी होती है ना, वो डाउन द ग्रुप जाते हुए इंक्रीज करती है, यानी मैग्नीशियम लीस्ट रिएक्टिव, फिर कैल्शियम उससे ज्यादा रिएक्टिव, फिर स्ट्रॉन्शियम कैल्शियम से रिएक्टिव, फिर बेरियम स्ट्रॉन्शियम से मजीद रिएक्टिव। तो what do you think the reason for this could be? Why is the reactivity increasing down the group? Barium सबसे स्ट्रांगली रिएक्टिंग क्यों है और मैग्नीशियम सबसे वीकली रिएक्टिंग क्यों है in all of these four? इसका क्या रीजन हो सकता है?
Atomic radius increases down the group, very good Mishal. और मिशाल इससे क्या फर्क पड़ रहा है अगर एटॉमिक रेडियस इंक्रीज कर रहा है? So what do you think is, uh, why, what is the problem? Outer electron further from nucleus, sir bond energies कम होती है। नहीं, नॉट बॉन्ड एनर्जीज, क्योंकि मेटल्स जो है वो तो होते ही आइसोलेटेड होते हैं ना, एटम्स होते हैं, जैसे मैग्नीशियम मैग्नीशियम एटम्स है, कैल्शियम कैल्शियम एटम्स, ठीक है जी। अच्छा जी, चार्ज डेंसिटी इंक्रीज करती है, इफ दैट, नहीं, चार्ज डेंसिटी भी इंक्रीज नहीं कर रही है, ठीक है। Let's look at this in a further more, uh, detail, ठीक है जी। तो यस रोमैसा, यू आर एग्जैक्टली करेक्ट। तो भाई देखो मेटल्स बॉन्ड कैसे करते हैं, मेटल्स बॉन्ड इसी तरीके से करते हैं ना, अपना इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, ठीक है जी। मैग्नीशियम क्लोराइड अगर बन रहा है तो मैग्नीशियम अपने पहले दो इलेक्ट्रॉन्स लेके क्लोरीन को दे देता है, ठीक है जी। इसी तरह स्ट्रॉन्शियम और कोई कंपाउंड अगर रिएक्ट कर रहे हैं तो स्ट्रॉन्शियम अपने आउटर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स लेके किसी चीज को डोनेट कर देगा, राइट। तो मेटल्स की रिएक्टिविटी कहां से आ रही है? जब वो इलेक्ट्रॉन्स लूज करते हैं। हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी और आयनाइजेशन एनर्जीज। आयनाइजेशन एनर्जीज तकरीबन तकरीबन समझ लो इस पूरी इस पे एक्सप्लेनेशन में पूरी पूरी तरीके से लगेंगी, बिकॉज आयनाइजेशन एनर्जी भी क्या था, amount of energy required to pull out one mole of electrons. तो इधर भी magnesium, calcium, strontium, barium react अगर कर रहे होंगे तो अपने इलेक्ट्रॉन्स खो के किसी और चीज को देके तो ही रिएक्ट कर रहे होंगे, राइट। तो जब हम आयनाइजेशन एनर्जी की बात करें तो हमें तीन चीजों के बारे में बात करना पड़ता है, right. We had to discuss about the nuclear charge, we had to discuss about the shielding, we had to discuss about the atomic radius. तो आप लोगों को क्या क्या याद है? Group 2 कि जब मैं डाउन द ग्रुप जाऊंगा तो न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा? So down the group the nuclear charge increases और डिक्रीजेस? इंक्रीजेस, ठीक है, बिकॉज डाउन द ग्रुप जा रहे हैं, आपके प्रोटॉन नंबर्स इंक्रीज कर रहे हैं, सो आपका न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करेगा, राइट। मैग्नीशियम 12 होता है, कैल्शियम मेरे ख्याल से 20 है, स्ट्रॉन्शियम उससे आगे और बेरियम उससे भी मजीद आगे, right, we all know that. अच्छा, और शील्डिंग के बारे में क्या कह सकते हैं? शील्डिंग इंक्रीज करती है, डिक्रीज करती है? Shielding also increases, so the shielding also increases. And then हमने देखा था फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी के केस में क्या होता था, ये शील्डिंग का इंक्रीज और ये न्यूक्लियर चार्ज का इंक्रीज एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते थे, ठीक है। तो यही बात मैंने लिखी, क्या चीज, down the group the nuclear charge increases but is counteracted by the increase in nuclear in, in increase in shielding by inner shell electrons. अच्छा, ये शील्डिंग इंक्रीज क्यों कर रही है? What's the reason for that? Why is the shielding increasing? अगर वो एग्जामिनर आपसे पूछ ले भाई शील्डिंग इंक्रीज करिए, more protons, not more protons, protons तो न्यूक्लियर चार्ज कॉज कर रहे हैं ना, शील्डिंग तो किसी और वजह से कॉज हो रही थी। So more electrons, number of shells increase, yes, number of inner shells increasing, number of shells increasing, yes, yes. So number of outer shells नहीं, number of inner shells increasing, ठीक है जी। तो नंबर ऑफ इनर शेल्स बढ़ते जा रहे हैं और क्या होता जा रहा है उसमें आपके इलेक्ट्रॉन्स भरते चले जा रहे हैं, ठीक है जी। Let's also pick up the periodic table, ठीक है जी, ताकि हम साथ साथ उसको भी देखते जाएं और चीजों को समझते जाएं। एफ सी डाउनलोड्स अगर ये खुल जाता है, लेट्स सर्च इन दिस जल्दी से। ओके, इट्स लैगिंग, ठीक है, लेकिन अभी मैं इसको इंपोर्ट कर लूंगा यहाँ पे। तो yes you guys are correct भाई, न्यूक्लियर चार्ज तो इंक्रीज कर रहा है बिकॉज प्रोटॉन्स इंक्रीज होते जा रहे हैं। दूसरा, आपके इनर शेल इलेक्ट्रॉन्स भी इंक्रीज करे जा रहे हैं। Magnesium is in period 3, calcium is in period 4, यानी इसके अंदर 4 शेल्स हैं, स्ट्रॉन्शियम पीरियड 5 में, बेरियम पीरियड 6 में, तो इसमें शेल्स भी इंक्रीज करे जा रहे हैं, your inner shells are increasing and therefore the inner shell electrons are increasing. और हमें पता है शील्डिंग कौन कॉज करता है, इनर शेल इलेक्ट्रॉन्स कॉज करता है, ठीक है। तो ये दोनों एक दूसरे को काउंटरैक्ट करते हैं। फिर मिशाल ने हमें बात बताई कि एटॉमिक रेडियस इंक्रीजेस, ठीक है, देयरफॉर द एटॉमिक रेडियस इंक्रीजेस, और क्यों? बिकॉज वो नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज कर रहे हैं, राइट। नेचुरली अगर ये पीरियड 3 है तो 3 शेल, 4 पीरियड, 4 शेल, 5 पीरियड, तो इसमें शेल्स बढ़ते जा रहे हैं, तो एटॉमिक रेडियस इंक्रीज करता जाएगा। और फिर उसके बाद आपने अपनी फाइनल कंक्लूडिंग स्टेटमेंट लिखनी है कि भाई अगर एटॉमिक रेडियस इंक्रीज करे जा रहा है तो जो न्यूक्लियस है वो आउटर शेल इलेक्ट्रॉन्स को इतनी जोर से नहीं खींच पा रहा, तो इसीलिए ये आसान हो जाता है ये आउटर 2 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जो है इनको लूज करना और किसी और स्पीशीज को दे देना। So therefore the atomic radius increases as the number of shells increases and it becomes easier to lose valence electrons. इस कॉन्सेप्ट में कोई प्रॉब्लम? ठीक है। अब एग्जामिनर आपको अगर 3 मार्क का क्वेश्चन दे, भाई रिएक्टिविटी इंक्रीज क्यों कर रही है डाउन द ग्रुप, तो आप ये 3 चीजों लिखोगे और उसके बाद फिर एक फाइनल कंक्लूडिंग स्टेटमेंट दोगे। अगर एग्जामिनर पूछता है 1 मार्क के लिए, 2 मार्क के लिए, ठीक है, then just go on and write atomic radius increase कर रहा है, इसीलिए it becomes easier to lose valence electrons and therefore reactivity increases. ये समझ में आया सबको? कोई प्रॉब्लम नहीं? रिकॉल हुआ first ionization energy and all of these things that we used to discuss, clear है? अच्छा, so the next question to you guys is के एक मेटल, मेटल अगर मैं बात करूं फॉर एग्जांपल लेट्स से मैग्नीशियम की बात कर लेते हैं, ठीक है। So what do you think, metal naturally reducing agent होगा या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा? अगर हम मेटल पे नॉर्मली बात कर रहे हैं, मैग्नीशियम पे या कैल्शियम पे या स्ट्रॉन्शियम बेरियम पे, तो would they be reducing agents या would they be oxidising agents? क्या ख्याल आते हैं सबके? रिड्यूसिंग, ऑक्सीडाइजिंग, रिड्यूसिंग, अच्छा रिड्यूसिंग, ठीक है जी। तो जो जो बच्चे जो हैं वो रिड्यूसिंग एजेंट्स कह रहे हैं, दे आर करेक्ट। और इसको बड़ा एक आसान तरीका है याद रखने का, कुछ भी नहीं है। आपको अगर थोड़ी सी डाउट भी हो रहा है तो आप ये देख लो ये मेटल करता क्या है। मेटल अगर Mg है, लेट्स से for example magnesium is bonding with Cl2, ठीक है, तो क्या बनेगा, MgCl2 बन जाता है, राइट। इसमें मैग्नीशियम की ऑक्सीडेशन स्टेट 0 से कहां गई है, प्लस टू पे गई है, यानी क्या हुआ है, ये खुद ऑक्सीडाइज हो गया है और इसने किसी और चीज को रिड्यूस कर दिया है। रिडक्शन का मतलब क्या था, इट वाज दी, रिडक्शन का मतलब था गेन इन इलेक्ट्रॉन्स। तो किसी और चीज की इसने गेन इन इलेक्ट्रॉन्स कर दिए हैं, खुद बेचारा ऑक्सीडाइज हो गया, खुद इसने इलेक्ट्रॉन्स खो दिए। So metals generally speaking are reducing agents. अगर आपकी reactivity down the group increase हो रही है तो एग्जामिनर एक डिफरेंट तरीके से आपको ये भी बोल सकता है कि down the group the metals become stronger reducing agents. ठीक है, तो अगर ऐसी कोई बात आ जाए या आपसे कोई ऐसी बात पूछी जाए तो घबरा नहीं जाना, रिड्यूसिंग मेटल्स होते ही रिड्यूसिंग एजेंट्स हैं normally, because they tend to give off electrons, वो इलेक्ट्रॉन्स अपने दे देते हैं, लूज कर देते हैं इलेक्ट्रॉन्स, खुद ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। ठीक है, तो और अगर आपकी रिएक्टिविटी इंक्रीज कर रही है तो उसकी जो शिद्दत है, जिस जोर से वो जो है इलेक्ट्रॉन्स दूसरों को दे सकता है, वो इंक्रीज कर जाएगी, तो it will become a stronger reducing agent. ठीक है, तो ये हो गई हमारी कुछ जो है वो समझ लो एटॉमिक स्ट्रक्चर के थ्रू हमने जो है वो कुछ बात कर ली है और इतनी हमारी डिस्कशन हो चुकी। अच्छा, अब आगे चलते हैं। ओके, ज्यादा रिएक्टिव इक्वल टू ज्यादा स्ट्रॉन्गर, यस एग्जैक्टली, ज्यादा स्ट्रॉन्गर रिड्यूसिंग एजेंट क्या होगा, जो ज्यादा जल्दी ऑक्सीडाइज हो रहा है, तो ज्यादा जल्दी कौन ऑक्सीडाइज होगा, जिसकी ज्यादा रिएक्टिविटी होगी, राइट। ठीक है, फन। अच्छा, अब आ जाते हैं एट सम अब रिएक्शंस। अब ये कुछ कुछ हिस्सा है जो आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है जी। जो जो बच्चे मुझसे पूछते आ रहे हैं सर कौन कौन सी रिएक्शंस हमें याद करनी है, तो इस चैप्टर Group 2 पे बड़ा फोकस करना है, क्योंकि इसमें अक्सर और बेशतर जो आपको इक्वेशंस याद होनी चाहिए कि वो कैसी होनी है कैसी नहीं होनी है, वो इधर हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। So the reactions with oxygen are all group 2 metals react with oxygen to produce oxide which appear as, ठीक है जी। तो क्या होता है कि आपके जो Group 2 metals होते हैं, ठीक है जी, सो फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल अगर आपके पास X है, let's just say X can be magnesium, calcium, whatever, फलाना ढिमका, अगर वो रिएक्ट कर रहा है विद ऑक्सीजन, तो can you tell me for example अगर ये X नहीं होता, अगर मैं कहता नहीं X नहीं है ये Mg है, तो आप मुझे बता सकते हो कि इसकी सॉल्ट का फॉर्मूला क्या होगा, what would be the salt का फॉर्मूला, ठीक है। और हम रिडॉक्स करते हुए आ चुके हैं, so you should be clear with this कि हमें कैसे करना है। I need an answer from everyone. MgO, yes you guys are correct, क्योंकि भाई हमें क्या पता है, हमें पता है Mg2 plus होता है और O2 माइनस होता है, तो ये और ये कैंसिल, तो MgO बन जाएगा, ठीक है। सो सारे जो Group 2 एलिमेंट्स हैं, अगर मैं उनका एक जनरल फॉर्मूला बनाऊं X प्लस O2, तो वो कैसा ऑक्साइड बनाएगा, वो सिंपली एक XO ऑक्साइड बनाएगा, ठीक है। सारे मेटल्स भी यूजुअली, यानी Group 1 मेटल्स का भी अगर कोई आ जाए तो Group 1 मेटल्स भी ऑक्सीजन के रिएक्ट करके एक ऑक्साइड बना लेते हैं, बस उनके ऑक्साइड में ये 2 हो जाता है, ठीक है। वो आप रिडॉक्स बैलेंसिंग के नाम से वर्कआउट कर सकते हो। But Group 2 metals will form in XO का ऑक्साइड। इज दिस बैलेंस्ड, या मुझे कुछ करना चाहिए इसकी बैलेंसिंग के लिए, और अगर कुछ करना चाहिए तो वो क्या करना चाहिए, you can make XO2, ठीक है, और and two X, ठीक है, फिर यहाँ भी आपको टू एक्स डालना पड़ेगा। आप जैसे चाहे आप ऐसे बैलेंसिंग करना चाहो तो ऐसे भी ठीक है, कोई मसले की बात नहीं। अगर कोई बच्चा जो है वो ऐसे बैलेंसिंग कर दे तो ये भी बिल्कुल 110% करेक्ट है, इसमें कोई मसले की बात नहीं, ठीक है। सो इसमें आपको कोई जरूरत नहीं है बैलेंसिंग याद करने की। I think this is a pretty easy equation. आप जस्ट ये याद रखो कौन सी प्रोडक्ट बन रही है और बैलेंसिंग आप ऑन द स्पॉट वैसे के वैसे ही देख लोगे, ठीक है जी। So X solid, this should be gas and that will be making a solid, ठीक है। और एग्जाम्पल के फॉर्म में हम ऑलरेडी देख चुके हैं भाई, अगर मैग्नीशियम जो है वो आप रिएक्ट कर दोगे विद ऑक्सीजन गैस तो यू विल फॉर्म MgO। अच्छा, has anyone ever had experience practical में लैब करते हुए कभी मैग्नीशियम ऑक्साइड की अपीयरेंस देखी है? सो मैग्नीशियम ऑक्साइड कैसा दिखता है हमें? किसी को, किसी ने देखा है, किसी को रिकॉल हो रहा है? How do these magnesium oxide looks as this white powder? Very good Affan. So magnesium oxide और ऐसे ही जो ये के सारे के सारे Group 2 एलिमेंट्स हैं, ये सारे के सारे ही क्या बनाएंगे, इनके ऑक्साइड्स व्हाइट सॉलिड्स होते हैं, या तो पाउडर होंगे या छोटे-छोटे क्लम्प्स होंगे, ठीक है, व्हाटएवर जितना भी हमने प्योर सैंपल निकाल पाए, व्हाटएवर वाज द एक्सपेरिमेंट्स हमने किया, लेकिन ये होंगे क्या, ये व्हाइट सॉलिड्स होंगे, ठीक है। So all group 2 metals react with oxygen to produce oxides which appear as white solids, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज जो एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है वो क्या पूछ सकता है, वो ये पूछ सकता है कि भाई क्या आप हमें इसके रिगार्डिंग कोई ऑब्जर्वेशन था, तो अगर हम ये रिएक्शन कर दें, for example magnesium plus oxygen equals to MgO, so can you give some observations, any visible observations जो इक्वेशन को देखते हुए आती हो समझ, या अभी जो हमने डिस्कस कर लिया है तो कुछ ऑब्जर्वेशन आ सकते हो, अगर ये रिएक्शन प्रोग्रेस कर रहा है तो what observations would you see? Steamy fumes, नहीं नहीं, not steamy fumes, white PPT यानी व्हाइट सॉलिड दिखेगा, ठीक है, एक बिल्कुल सही है, व्हाइट सॉलिड दिखेगा। कभी किसी ने मैग्नीशियम और ऑक्सीजन को बर्न किया है? याद है आपके टीचर ने, हो सकता है ओ लेवल में करके दिखाया हो, as, AS में भी आप लोगों ने किया होगा लाजमी, मैग्नीशियम रिबन बर्न करते हो in oxygen, white flame, yes. So क्या होगा, the observations are going to be a coloured flame plus white solid, ठीक है। सो इसकी ऑब्जर्वेशंस ये होंगी और ये ऑब्जर्वेशंस आपसे एग्जामिनर बाकायदा तौर पे बार-बार पूछता है, so you should know these observations well, ठीक है। जो भी ऑक्साइड है, जो भी मेटल है, जब भी बर्न करेगा ऑक्सीजन में तो एक फ्लेम के साथ बर्न करेगा। Group 1 metals mostly white flame के साथ बर्न करते हैं, Group 2 में कुछ हद तक डिफरेंट कलर्स आते हैं, और वो कलर्स क्या-क्या होते हैं? Magnesium we all know burns with a white flame, ठीक है, हमने ये देखा हुआ है, मैग्नीशियम रिबन को जब ऑक्सीजन मिलाते हैं तो व्हाइट फ्लेम जलती है। Calcium and strontium burn with a red flame and barium burns with a green flame, ठीक है।
सो ये कलर्स भी हमें याद करने हैं। क्या चीज मैग्नीशियम व्हाइट के साथ बर्न करता है, स्ट्रॉन्शियम और कैल्शियम रेड के साथ, और बेरियम ग्रीन के साथ बर्न करता है। जो फायरवर्क्स में आपको कलर्स नजर आते हैं, ब्लू, ग्रीन, व्हाइट, ये सब बेसिकली इन्हीं Group 2 एलिमेंट्स के कुछ कंपाउंड्स होते हैं जो जब इग्नाइट होते हैं, जब जो रिएक्ट करते हैं तो वो कलर्स आपको दिखाते हैं। तो फायरवर्क्स में यू कैन एक्सपेक्ट, या हो सकता है एग्जामिनर जो है वो आपको ऐसी कोई चीज पूछ ले कि भाई फायरवर्क्स में ऐसा कलर था तो भाई ऐसा फायरवर्क कलर क्या होगा, एंड सो एंड सो फोर्थ, ठीक है जी। And you have to memorise these flame colours as well. कोई problem in the reactions with oxygen, any issues, any confusions? ठीक है, if I am going too fast और आपको कोई चीज समझ नहीं हो बात तो मुझे रोक लीजिएगा लाजमी, ठीक है। अच्छा, अब आ जाते हैं on the reactions with water, ठीक है जी। सारे Group 2 मेटल्स पानी के साथ भी रिएक्ट करेंगे सिवाय मैग्नीशियम के। मैग्नीशियम बहुत ज्यादा तेजी के साथ रिएक्ट नहीं करता, मतलब it reacts but very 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 slowly, बहुत ही आहिस्ता तरीके से ये रिएक्ट करता है मैग्नीशियम, ठीक है जी। अलबत्ता इसके अलावा जो है कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम, ये जरा जो है वो फास्ट रिएक्शन दिखाते हैं। And what do you think what would form, अगर मैं इनको पानी के साथ रिएक्ट कर दूंगा तो क्या फॉर्म होगा? Metal hydroxide. Very good. So you would form metal hydroxide. Metals जो है वो क्या बनाते हैं, जब उनको पानी में डालोगे तो वो अल्कली बनाते हैं, राइट। अगर वो सोल्यूबल हो तो वो अल्कली बना लेते हैं। तो ये सब के सब क्या बना रहे होंगे आपके लिए, they will be forming hydroxides, ठीक है। मैग्नीशियम बेचारा वो इतना कोई खास रिएक्शन नहीं दिखाता, ऐसा नहीं है रिएक्शन नहीं होता, ऐसा नहीं है कि रिएक्शन बिल्कुल भी नहीं होता, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड आप बना ही नहीं सकते, नहीं ऐसा नहीं है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड आप बना सकते हो, ठीक है जी, बनता भी है लेकिन बहुत ज्यादा स्लो पेस पे बनता है, मतलब वो रिएक्शन ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होता है, ठीक है। सो इधर क्या लिखा हुआ है, apart from magnesium does react but very slowly. इस बात का मतलब यानी इसलिए लिखा है कि अगर कोई क्वेश्चन आ गया तो कल को आप ये ना बोलो सर आपने बोला था मैग्नीशियम रिएक्ट ही नहीं करता, नहीं, मैग्नीशियम रिएक्ट करता है लेकिन बहुत ज्यादा स्लोली, ठीक, बिल्कुल ना होने के बराबर रिएक्ट करता है। अब अगर आप उसके लिए 10-15 दिन रुके हुए हो और वो सैंपल कलेक्ट कर लेते हो तो भाई रिएक्ट कर जाएगा 10-15 दिन में तो, ठीक है। अच्छा, so apart from magnesium all group 2 metals react readily with liquid, uh, water to form hydroxide and hydrogen gas, ठीक है जी। मेटल्स जब भी पानी के साथ रिएक्ट करेंगे, स्पेसिफिकली कौन से मेटल्स, Group 1 वाले और Group 2 वाले, तो वो दोनों ही ऐसी जो है आपको रिएक्शन दिखाएंगे, एक हाइड्रोक्साइड फॉर्म करेंगे और एक हाइड्रोजन गैस फॉर्म करेंगे, ठीक है। So if for example I have got a metal और मैं उसको जो हूँ वो पानी के साथ रिएक्ट कर देता हूँ तो मेरे पास जो है वो हाइड्रोक्साइड बनेगा। What do you think the formula for the hydroxide will be in terms of X? X के टर्म्स में देना, ठीक है, हम X एक जनरल मेटल को लेके चल रहे हैं। सो क्या फॉर्मूला हो जाएगा अगर मैं X को रिएक्ट कर दूं H2 के साथ, मुझे हाइड्रोक्साइड बनाना है, XOH XOH होगा, XOH होगा। थोड़ा गौर से सोचो, will it be XOH or something else? उस अल्कली का फॉर्मूला क्या होगा? XOH2 होगा, right? Remember X is 2 plus, OH is minus. So then this will go over here and this will go over here. So your group 2 hydroxides will form a alkali of the sort of the form XOH2. ठीक है? So group 2 कैसे हाइड्रोक्साइड्स बनाते हैं? They make dihydroxide, यानी उनके हाइड्रोक्साइड्स टाइम्स 2 हुए हुए, तो उनके अंदर OH ग्रुप जो है वो टाइम्स 2 हुआ हुआ होता है। सो हमने जो हाइड्रोक्साइड बनाना है वो ये बनाना है, and then you will also experience, uh, some H2 gas being liberated off. ठीक है, ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा एक्वियस, ठीक है, और ये हो जाएगा लिक्विड, और ये हो जाएगा सॉलिड। ठीक है, ये मैंने इक्वेशन लिखी है, समझ लो जनरल इक्वेशन है। मैग्नीशियम भी ये इक्वेशन फॉलो करेगा, लेकिन बहुत नेग्लिजिबली फॉलो करता है, कोई खास तेजी के साथ ये रिएक्शन नहीं दिखाता। बाकी सब जो है वो they show a moderate to fast reaction, और आपको अल्कली भी जल्दी से बना के देते हैं और हाइड्रोजन गैस भी बहुत सारी लिबरेट आउट हो जाती है। So for example, for example, for example अगर मैं आपको बोलूं स्ट्रॉन्शियम रिएक्ट कर रहा है विद एच टू ओ, तो आई बिलीव सब जो है वो बड़ी आराम से कर लोगे कि S R O H two and plus H two gas. ठीक है, ये हो जाएगा आपका एक्वियस, और ये हो जाएगा आपका लिक्विड, और ये हो जाएगा आपका सॉलिड। ठीक है, अच्छा स्ट्रॉन्शियम सॉलिड हो गया, लिक्विड हो गया, ठीक है। अच्छा चलो ये हमने रिएक्शन कर दिया। Can you give me any observation that by looking at just the reaction? Observations क्या-क्या हो सकती हैं इस रिएक्शन के लिए? What do you think? Equation देखो और फिर उस हिसाब से मुझे बताओ सर हम ये ये ऑब्जर्वेशंस देख पाएँगे। गैस, रुमैसा गैस के लिए क्या ऑब्जर्वेशन होगी? यस, हर दफा लिबरेट होगी। Hydrogen gas given off, white precipitate नहीं, अनका व्हाइट प्रेसिपिटेट नहीं होगा। अब देखो observations a lot of the times you can work out through the equation. You see, you see, you see that you are forming a gas, है ना? You are forming a gas. Gas पानी में, जब गैस पानी में फॉर्म होगी तो क्या होगा? एफरवेसेंस होगी, बबलिंग होगी, ठीक है जी। तो उस बबलिंग को जो गैस की बबल्स एस्केप कर रही होंगी उसको हम क्या बोलते हैं? We call it as effervescence. तो we will say effervescence of H two gas होगी, राइट? एच टू गैस का कोई टेस्ट पता है आपको? Do we know any test for hydrogen gas specifically? Pop sound, very good. और पॉप साउंड कब आती है? When you bring, bring a burning splint towards it. So एक ऑब्जर्वेशन जो है वो आपको हमेशा मिलेगी, एफरवेसेंस यानी बबलिंग ऑफ एच टू गैस, ठीक है जी। और ये आपको देगी pop sound with burning splint.
White smoke as in, uh, hydrogen gas का कलर बता रहे हो एज वाइट, ये बोलना चाह रहे हो रोफेफा? वाइट स्मोक किस चीज की बोलना चाह रहे हो? हाइड्रोजन गैस तो ट्रांसपेरेंट होती है तो उसका तो कलर नहीं होगा व्हाइट, ठीक है, तो it will be a transparent gas and transparent bubbles. अच्छा, एक हमने डिस्कस कर ली, और थोड़ा सा देखो इसको, और थोड़ा सा गौर से देखो, कोई एक और ऑब्जर्वेशन भी आप देख सकते हो इसमें। It's very easy observation to identify from this equation. थोड़ा सा सोचो और I think everyone can get that. States के चेंज को देखो, स्टेट्स में क्या फर्क आया, if you look at that फिर दफ-, काफी जो है वो आसान हो जाएगा। Yes, very good Maryam, very good, very good. भाई देखो मरियम कह रही है सॉलिड है ना, is in this solid, so solid is becoming aqueous. तो एक और ऑब्जर्वेशन आप ये लिख सकते हो कि सॉलिड डिसॉल्व्स या solid disappears, that is also a valid observation for this reaction. तो आपको ये मालूम हुआ कि मेटल जो है वो एकदम से सॉल्यूशन में डूब गया, खत्म हो गया, ऐसी सॉल्यूशन में मिल गया, गायब हो गया एकदम से आँखों के सामने में, ठीक है। So for calcium to barium specifically, क्योंकि मैग्नीशियम बहुत देर लगा रहा होगा, सॉलिड डिसॉल्व्स, ठीक है। अच्छा, सो आई होप जो है वो इधर से समझ में आया कि कैसे ऑब्जर्वेशन एक इक्वेशन के थ्रू भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट अब मैं आपको जो पूछ रहा हूँ तो मैं इक्वेशन लिख दिया करूँगा सामने, आपने फिर ज्यादा फोकस करना है, मुझे इक्वेशन से अगर ये बात समझ में आने नजर आ रहा है तो वो बेस्ट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, magnesium readily reacts with steam to form oxide and hydrogen. Magnesium क्योंकि ऐसा बहुत स्लोली रिएक्शन दिखा रहा होता है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम मैग्नीशियम को जरा गर्म पानी यानी स्टीम के साथ, यानी water in gaseous form, steam के साथ अगर हम रिएक्ट कर दें, यानी एक्टिवेशन एनर्जी डाल दें थोड़ी सी सिस्टम के अंदर, तो फिर हाँ वो फिर रेडिली रिएक्ट कर लेता है। और मैग्नीशियम जब जो है फॉर एग्जाम्पल स्टीम के साथ रिएक्ट करेगा, ऑब्वियसली आपने एच टू ओ को गैस कर दिया है, मैग्नीशियम सॉलिड है, so magnesium will now form M G O, hydroxide नहीं बनाएगा, वो एम जी ओ बनाएगा, M G O solid and plus H two gas, ठीक है जी। सो मैग्नीशियम अगर आपने उसके साथ एक उसका एक हेल्दी रिएक्शन दिखाना है विद वाटर, तो उसका much more healthier reaction is when you give water bit of temperature, थोड़ी सी एक्टिवेशन एनर्जी डाल दोगे सिस्टम में, सो मैग्नीशियम पानी के साथ रिएक्ट करके फिर मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लेगा प्लस हाइड्रोजन गैस, ठीक है जी। अब इस इक्वेशन को देख के can you tell me any observations? Effervescence नहीं, अब एफरवेसेंस नहीं ले सकते, why? Because there is no liquid, आपने कोई लिक्विड नहीं इस्तेमाल किया। Very good Anka and Mariam, white solid, magnesium oxide ऊपर डिस्कस किया ना, ये सारे ऑक्साइड्स क्या होते हैं, व्हाइट सॉलिड्स होते हैं। So basically a white solid will form, this will be the observation for example for this reaction. So white solid forms.
फ्यूम्स नहीं, नो फ्यूम्स। फ्यूम्स भी हाइड्रोजन गैस के हैं, तो हाइड्रोजन गैस तो कलरलेस होती है, तो आपको फ्यूम्स नजर नहीं आएंगे, आपको बेसिकली आपको गैस फील नहीं होगी, या तो बर्निंग स्प्लिंट लेके आओगे तो पॉप साउंड फील होगी, या फिर जो है वो पानी होता तो फिर एफरवेसेंस या बबलिंग आपको मिलती, दोनों में से नथिंग इन दिस केस। क्या सबको ये समझ में आया? Fumes are when, uh, Mishal, when any जो है क्या कहते हैं कलर्ड स्मोक इज फॉर्म, ठीक है, यानी ट्रांसपेरेंट ना हो। तो फॉर एग्जांपल अमोनियम क्लोराइड के होते हैं फ्यूम्स जो आप करते हो एन एच थ्री और एच सी एल का टेस्ट, ऐसा होता है, बिल्कुल ऐसा होता है। और भी कुछ गैसेस हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अभी, अभी थोड़ी देर में देखेंगे नाइट, नाइट्रेट्स के बारे में, तो उधर भी कुछ फ्यूम्स होंगे, वो भी हम देखेंगे, ठीक है। फ्यूम्स होते हैं जिस भी चीज की जो कलर्ड गैस इवॉल्व करती है, ठीक है। सबको ये समझ में आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं? डज एवरीवन गेट? ये सेकंड इक्वेशन मैंने क्यों लिखी है? ये सिर्फ और सिर्फ क्योंकि मैग्नीशियम ठंडे पानी के साथ इतना अच्छा रिएक्शन नहीं देता, तो उसका एक गर्म पानी के साथ मैंने एक, एक रिएक्शन लिख दिया कि भाई मैग्नीशियम को अगर पानी का रिएक्ट करना ही है तो गर्म कर दोगे पानी, तो ये आपके पास ये चीजें फॉर्म हो जाएंगी, ठीक है। Any problem still over here? और मेरे ख्याल से हम बैलेंसिंग करना भूल गए हैं, तो बैलेंसिंग आप मुझे दिला-, याद दिलाते रहोगे, सर आप बैलेंसिंग करना भूल गए हैं, सो दैट हम साथ साथ बैलेंस भी करते हैं। इस इक्वेशन में क्या करूं तो मेरी इक्वेशन बैलेंस हो जाएगी? 2H2O, very good Mariam, so you will have to make 2H2O, 2H2 4H, 2H, 2H 4, दो ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन हो गए, स्ट्रॉन्शियम एक, स्ट्रॉन्शियम एक, सब कुछ बैलेंस हो गया। What should I do with the magnesium की equation to balance it? Nothing, balanced है, very good, so it is already balanced, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, वेरी गुड।